महाराष्ट्र में सोयाबीन उत्पादकों की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रही। सीजन की शुरुआत में अत्यधिक बारिश होने के कारण सोयाबीन की फसल खराब हुई। फिर बेमौसम बरसात में तैयार सोयाबीन की फसल बर्बाद होने से किसानों को नुकसान उठाना पड़ा था। वहीं अब बारिश में सोयाबीन की फसल गीली हो जाने की वजह से सोयाबीन की क्वालिटी पर असर पड़ा है, जिसकी वजह से किसान बाजारों में बेहद कम दामों में सोयाबीन बेचने के लिए मजबूर हैं। दरअसल राज्य में सोयाबीन उत्पादकों को इस समय आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। जिन किसानों ने अपने खेतों में सोयाबीन की फसल काट कर रखी थी, वापसी की बारिश के कारण वो सोयाबीन भी खराब हो गया। सोयाबीन के दानों में नमी होने के कारण सोयाबीन के दाम कम रह गए। बारिश के कारण खराब हुआ सोयाबीन 2500 से लेकर 3000 रुपये प्रति क्विंटल तक बिक रहा है। अकोला जिले में अच्छी क्वालिटी के सोयाबीन को करीब पचपन सौ रुपये प्रति क्विंटल के दाम मिल रहे हैं। एपीएमसी में फिलहाल सोयाबीन की आवक बढ़ गई है। जानकारी के अनुसार अकोला और मूर्तिजापुर की एपीएमसी में सोयाबीन के अच्छे दाम मिल रहे हैं, लेकिन जिले में ज्यादातर किसानों की सोयाबीन बारिश में खराब हो जाने की वजह से उन्हें काफी नुकसान उठाना पड़ा है। बारिश में सोयाबीन नम होने के कारण बेहद कम दामों में खरीदा जा रहा है। वहीं राज्य में वापसी की बारिश के कारण अनेक क्षेत्रों में सोयाबीन की फसल खराब हुई है। इस साल जिले भर में दो लाख उनतीस हजार एक सौ बयासी हेक्टेयर क्षेत्र में सोयाबीन की बुआई की गई और इस क्षेत्र में से कई हेक्टेयर क्षेत्र में सोयाबीन का अक्टूबर महीने में हुई बारिश के कारण नुकसान हुआ। जिले के कई बाजार समितियों में जब सोयाबीन बिक्री के लिए आया, उस समय सोयाबीन के दाम छह हजार रुपये क्विंटल तक गए थे। उसके बाद से लगातार दामों में गिरावट आई है। किसानों का कहना है कि उनका उत्पादन खर्च निकाल पाना अब मुश्किल हो रहा है। पिछले कुछ दिनों में एपीएमसी में सोयाबीन की आवक बहुत अच्छी हुई है, लेकिन अभी भी बड़ी संख्या में किसान सोयाबीन बिक्री के लिए नहीं ला रहे। किसानों को उम्मीद है कि इस साल निश्चित ही आने वाले समय में सोयाबीन के अच्छे दाम मिल सकेंगे। Bureau report, market times TV.